दोस्तों, वैसे तो मार्केट में आपको ढेर सारे PDF एडिट करने के लिए PDF एडिटर मिलेंगे, लेकिन आज के वीडियो में जो PDF एडिटर की मैं बात कर रहा हूँ, जिसका नाम है वंडरशेयर हाई PDF, ये PDF एडिटर के जरिए आप खाली PDF एडिट ही नहीं कर सकते, आप PDF को कॉम्प्रेस भी कर सकते हैं, या PDF को आप कन्वर्ट करना चाहते हैं वर्ड में, एक्सेल में, या PDF के अंदर से इमेजेस को एक्सट्रैक्ट करना है वो भी आप कर सकते हैं, और ढेर सारी चीज़ें कर सकते हैं। PDF का ऑल इन वन सोल्यूशन आपको यहाँ पे मिलने वाला है और ये PDF एडिटर फ्री में आपको मिलने वाला है। बेस्ट PDF एडिटर है दोस्तों। तो चलिए, अगर आप इंटरेस्टेड हो इसको डिटेल में जानने के लिए तो कंप्लीट Technology चैनल पे मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। लेट्स बिगिन. तो दोस्तों, इंट्रो पार्ट में जिस PDF एडिटर की मैंने बात की उसे फ्री में डाउनलोड करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे एक लिंक है, उस पर क्लिक करने के बाद आप इस पेज पे आ जाओगे। यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं आपके डेस्कटॉप पे अगर आपको PDF एडिटर एक्सेस करना है। वैसे हाई पी डी एफ डॉट कॉम पे बहुत सारे टूल्स आपको यहाँ पे एक्सेस करने के लिए भी डायरेक्टली मिल जाते हैं, यहाँ से भी आप एक्सेस कर सकते हैं। और अगर आप उसे डाउनलोड और इंस्टॉल करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा जैसे आपको दिखाई दे रहा है, राइट। ये है आपका वंडरशेयर हाई PDF जो सॉफ्टवेयर मैंने बताया आपको, और इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको फ्री है। जैसे लेफ्ट पैनल में आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है pdf टू फाइल आप कन्वर्ट कर सकते हैं, फाइल टू pdf, इनक्रिप्ट भी कर सकते हैं, pdf को कॉम्प्रेस भी कर सकते हैं, मर्ज भी कर सकते हैं। अब एक एक चीज़ मैं यहाँ पे करके भी दिखाता हूँ, प्रैक्टिकली आपको पता चल जाएगा ये कितना इफिशियंटली काम करता है। तो सबसे पहले pdf टू फाइल, अगर कोई pdf को मुझे किसी फाइल में कन्वर्ट करना है जैसे वर्ड में या एक्सेल में, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे मैंने क्लिक रखा है, क्लिक हियर, यहाँ पे दिखाई दे रहा है फाइल को सिलेक्ट करने के लिए, या फाइल यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं आप। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया, इस पे क्लिक करने के बाद सपोज मेरे पास डेस्कटॉप पे कुछ फाइल पड़ी है, जैसे ये इनवॉइस नाम की एक PDF फाइल है, इसे मैंने सिलेक्ट किया, ओपन किया, ओके, यहाँ पे ये सिलेक्ट हो चुका है, आपको दिखाई दे रहा है। और मैं इसे वर्ड में कन्वर्ट करना चाहता हूँ एडिटेबल फॉर्मेट में, तो वर्ड और यहाँ पे एक्सटेंशन क्या रहेगा वो भी दिखाई दे रहा है। इसके जगह अगर आप एक्सेल में कन्वर्ट करना चाहते हो तो ऑप्शंस भी आ रहे हैं, देखिए एक्सेल है, पावर पॉइंट है, इमेज है, किसमें आप कन्वर्ट करना चाहते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे इसे वर्ड में कन्वर्ट करना चाहता हूँ और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कन्वर्ट बटन, राइट। जैसे आप इसे क्लिक करोगे ये कन्वर्ट हो जाएगा। ये देखिए कंप्लीटेड विद इन ए सेकेंड। और यहाँ पे एक ऑप्शन भी आ रहा है ओपन फोल्डर, तो मैं इसे क्लिक करता हूँ। जैसे मैं क्लिक किया, ये जहाँ पे कन्वर्ट हो चुका है वर्ड फाइल वहाँ पे आपको डायरेक्टली लेके जाएगा, मतलब फाइल एक्सप्लोर में से ये फोल्डर ओपन हो रहा है और इससे आप ओपन कीजिए इस वर्ड फाइल को। अब देखिए ये एडिटेबल फॉर्मेट में वर्ड फाइल आ चुकी है। यहाँ पे आप संजय यादव की जगह कुछ और नाम टाइप करना चाहते हो तो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। क्या बात है, एडिटेबल फॉर्मेट में ये पूरा का पूरा इनवॉइस आ चुका है, राइट। तो ये यहाँ पे इजीली कन्वर्ट कर देता है किसी भी एप्लीकेशंस के अंदर, जैसे आपको वर्ड में चाहिए, एक्सेल में चाहिए, आप इसे कन्वर्ट कर सकते हैं। इसे दोबारा सिलेक्ट कीजिए, आप इसे एक्सेल में कन्वर्ट करना चाहते हैं, एक्सेल सिलेक्ट कीजिए और कन्वर्ट पे क्लिक कीजिए, आप इसे एक्सेल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये एक्सेल में कन्वर्ट हो जाएगा।
तो इस तरह से यहाँ पे आप अलग अलग एप्लीकेशंस में से कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करो, ये देखिए इनवाइस एक्सेल फॉर्मेट में भी आ चुका है। अब आगे क्या है, यहाँ पे फ़ाइल टू pdf, किसी भी फाइल को आप pdf में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। चलो वर्ड, एक्सेल, इन फाइल को आप आसानी से pdf में वैसे भी कन्वर्ट कर सकते हैं क्योंकि सेव एज करते समय pdf का ऑप्शन माइक्रोसॉफ्ट ने खुद दे दिया है। लेकिन इमेज को अगर आपको pdf में कन्वर्ट करना है तो ऐसे समय में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके पास कोई इमेज है और उसको तुरंत pdf करना है तो यहाँ पे क्लिक कीजिए और आपके पास कोई इमेज पड़ी है, सपोज मेरे पास ये Certificate वाला इमेज मैं लेता हूँ, ये इमेज है, राइट, Certificate डॉट जे पी जी दिखाई दे रहा है आपको। ये इमेज को मैं अभी कन्वर्ट कर रहा हूँ pdf में, ये सब कुछ है। यहाँ पे कन्वर्ट बटन दिखाई दे रहा है, क्लिक करता हूँ, हो गया है, तुरंत हो जाता है, वेट करने की ज़रूरत नहीं। ओपन कीजिए, यहाँ पे देखिए, ये मैंने पहले भी किया था, एक बार फिर से दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये pdf कन्वर्ट हो चुका है एज it is. किसी भी इमेज को आप क्विकली क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं pdf के अंदर। Wow, okay, encrypt PDF next option आपको दिखाई दे रहा है। आप pdf को लॉक कर सकते हैं, क्लिक कीजिए, देखिए ये फीचर्स भी इंटरेस्टिंग है। ये इनवाइस जो है मेरा कॉन्फिडेंशियल है, मुझे लगता है मुझे इसे लॉक करना है, या कोई भी फाइल ले लो और तो ये डिटेल्स मेरी लॉक करनी मुझे, तो लॉक करूँगा मैं डायरेक्टली। ये इनवाइस ही लेता हूँ मैं, इसे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे आ चुका है, नीचे ऑप्शन आ गया आपके पास कि भाई पासवर्ड क्या रखना चाहते हो, सिक्स अल्फ़ाबेट या सिक्स डिजिट आप यहाँ पे रखो। चलो ठीक है, मैंने रख दिया password one two three four five six, कोई बात नहीं। इनक्रिप्ट, ओके, यहाँ पे मैंने इनक्रिप्ट कर दिया, आपको जो पासवर्ड रखना है रखिए। यहाँ पे क्लिक कीजिए ओपन फोल्डर, और यहाँ पे देखिए अगर मैं इसे इनवाइस लॉक करके लिख के आ रहा है तो मैं इसे ओपन करता हूँ, तो यहाँ पे पहले पासवर्ड देना पड़ेगा और पासवर्ड देने के बाद ही ये ओपन होगा, प्रॉपर पासवर्ड देने के बाद ही। ये देखिए, राइट। सो इस तरह से ये एक काम करता है। आपको ये आइडिया भी आ चुका होगा कि भाई ये इनक्रिप्ट भी प्रॉपरली कर रहा है। इवन कॉम्प्रेस करना है आपको यहाँ पे, कॉम्प्रेस pdf, देखिए कॉम्प्रेस pdf के लिए भी, और ये सारी चीज़ें फ्री में, पहले मैं बता रहा हूँ, इसे आप फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। तो ये pdf मुझे कॉम्प्रेस करनी है राजेश सिंह, इसकी साइज़ मैं देखूंगा, राइट क्लिक करूंगा, प्रॉपर्टीज़ में जाऊंगा, इसकी साइज़ है वन सेवेंटी फोर के बी, तो मैं इसे ओपन करता हूँ और इसे मीडियम साइज़ रखता हूँ मैं, हाई नहीं करता हूँ। अगर हाई pdf करूँगा तो ज़्यादा कॉम्प्रेस होगा, लो करूँगा तो थोड़ा कम कॉम्प्रेस होगा, और मैं इसे कॉम्प्रेस कर देता हूँ। अभी ये seven twenty four K B size थी इसकी, देखते हैं कितना कम कर दिया इसने। अभी ये छोटी सी साइज़, ऑलरेडी इसकी साइज़ बहुत कम है, बड़ी साइज़ की रहेगी तो ये ज़्यादा कॉम्प्रेस करेगा। वैसे ये देख सकते हैं आप यहाँ पे, ये देखिए कितना कॉम्प्रेस हो चुका है, लगभग 144 के बी तक यहाँ पे आ चुका है। मतलब यहाँ पे ये फाइल का साइज़ रिड्यूस कर रहा है क्योंकि मैंने मीडियम रखा, हाई करेंगे तो और कॉम्प्रेस करेगा वो, राइट, फिफ्टी परसेंटेज से ज़्यादा भी कॉम्प्रेस कर सकता है। मर्ज करना है pdf को, आपको दो pdf एक साथ करने हैं तो यहाँ पे जाइए, सेम है, आपको दो pdf एक साथ सिलेक्ट करने हैं। मुझे ये प्रिंट और इनवाइस या इनवाइस और राजेश सिंह, ये दोनों मैंने सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पे मैंने मर्ज कर दिया। इसका एक मर्ज, एक कंबाइंड डॉक्यूमेंट आ जाएगा। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आपको दिखाई देगा merge file, right. Merge file मैं ओपन करूँगा, इसमें पहला इनवाइस है ये राजेश सिंह का था और ये दूसरा इनवाइस नीचे आपको मिल जाएगा, ओके, कोर्स पे वाला, राइट। तो दोनों इनवाइस मैंने यहाँ पे कंबाइन कर दिए। तो ऐसे आप यहाँ पे pdf को कंबाइन भी कर सकते हैं, राइट, मर्ज कर सकते हैं आसानी से। और यहाँ पे ये तो एप्लीकेशन में मैंने कुछ फीचर्स आपको बताए। यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं ऑनलाइन ऑप्शन है।
जब आप यहाँ पे क्लिक करते हो ऑनलाइन पे तो ढेर सारे, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में वेबसाइट दिखाई, डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दी है, ढेर सारे और भी ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिलते हैं। यहाँ पे आपको pdf to word मिल रहा है, image to pdf मिल रहा है, वर्ड टू pdf मिल रहा है। ढेर सारे ऑप्शन है जो pdf के साथ आप यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे pdf को स्प्लिट करना है अलग अलग पेजेस में, या कॉम्प्रेस इमेज करना है, pdf टू पेजेस कन्वर्ट करना है अलग अलग, ओके। उसके साथ extract images from pdf, अगर कोई pdf में आपके ढेर सारी इमेजेस पड़े तो आप उसे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे चूज़ फाइल करता हूँ, एग्जांपल के लिए दिखाता हूँ। मैं डेस्कटॉप पे जा रहा हूँ और इसी इनवाइस में मेरे पास जितने भी इमेजेस है मैं उसे एक्सट्रैक्ट करना चाहता हूँ। तो मैंने इसे ये किया, रन किया। अब वो बोल रहा है कि भाई मेरे पास पेज एक ही है जो आपने pdf सिलेक्ट की, अब आप इसे एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं, यस एक्सट्रैक्ट। इस एक ही पेज में से कितनी इमेजेस वो एक्सट्रैक्ट कर पाएगा, जितनी इमेजेस आपने ऐड की है वो सब एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। डाउनलोड कर देता हूँ मैं, एक जिप फोल्डर में ये डाउनलोड हो जाएगी, ये देखिए। तो ये काम की चीज़ है, जब आपके पास ढेर सारे pdf है, नोट्स है और उसमें से कुछ इमेजेस है, कुछ चीज़ें, लोगोज है, डायग्राम है, वो आपको एक्सट्रैक्ट करने अलग से पीपीटी बनानी है, तो इसके लिए आप यहाँ पे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैं इसे शो इन फोल्डर करता हूँ, डाउनलोड में मैं इसे एक्सट्रैक्ट करता हूँ, राइट क्लिक और एक्सट्रैक्ट, एक्सट्रैक्ट टू इनवाइस, और इनवाइस वन को मैं ओपन करूँगा। ये देखिए इसमें जितनी भी इमेजेस पड़ी है, ये देखिए, ओहो क्या बात है, सारी इमेजेस यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। तो ऐसे ढेर सारी चीज़ें आपको मिल रही है ये हाई pdf डॉट कॉम के ऊपर, और ये बिल्कुल फ्री है। जाकर डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कीजिए अभी के अभी अगर आप इंटरेस्टेड हो तो। और ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, मेरे और भी चैनल के लिंक दिए वो भी चेकआउट कीजिए। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर। और मुझसे अगर आप कोर्सेज सीखना चाहते हैं आईएसओ Certificate, तो वो भी डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट की लिंक है, चेकआउट ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट मंडे फाइव पी एम याद रखिएगा। Bye bye.